हेलो फ्रेंड्स, यदि आप किसी केमिकल इंडस्ट्री या thermal_power_plant में जाते हैं या काम करते हैं तो वहाँ पर आपने deaerator ज़रूर देखा या सुना होगा। इस वीडियो में आज हम deaerator से जुड़े जानकारी और उसके कार्य करने की प्रक्रिया, पावर प्लांट में deaerator की आवश्यकता या पर्पस सभी पॉइंट पर डिस्कस करेंगे। तो कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो भी बिना स्किप किए कंप्लीट देखें और जानकारी से संतुष्ट हों तो लाइक ज़रूर करें और अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यदि आप एक सुटेबल रीज़न से deaerator का पर्पस समझें तो किसी भी प्लांट में deaerator लगाने के जो मेन पर्पस होते हैं उसमें पहला सबसे ज़रूरी ये है रिलीज़ नॉन कंडेंसेबल गैसेस, दूसरा है इंक्रीज मेकअप वाटर टेम्परेचर और तीसरा है स्टोर बॉयलर फीड वाटर। यदि हम deaerator के पर्पस को आसान भाषा में समझें तो ये है कि वाटर को बॉयलर फीड पंप में जाने से पहले उसमें जो अशुद्धियां हैं या एक्स्ट्रा अनवांटेड गैसेज हैं जैसे ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इन सबको उस वाटर से अलग करना है। तो इसके पहले पर्पस जो कि रिलीज नॉन कंडेंसेबल गैसेज हैं उसमें इन गैसों में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो कि वाटर में पहले से मौजूद हैं, deaerator इन्हीं को अलग करता है। ये जानने के बाद जनरली आपके मन में सवाल उठेगा कि आखिर इन गैसेस को अलग करना इतना ज़रूरी क्यों होता है। तो सबसे पहला कारण है कि अगर ये गैसेस वाटर में मौजूद रहेंगे पहले से तो स्टीम बनने में बहुत ज़्यादा टाइम लेंगे। ये गैस रिलीज़ करने के बाद जितनी जल्दी वाटर स्टीम में कन्वर्ट होगा उससे कहीं ज़्यादा समय इसमें अगर ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद रहेंगे तो लेगा। उसके बाद जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि यदि deaerator में बिना ऑक्सीजन को निकाले बॉयलर फीड पंप में वाटर को फीड करते हैं तो यह ऑक्सीजन आपके बॉयलर वाटर वाल्स में जंग लगाकर तुरंत ही ख़राब कर देगा, क्योंकि ऑक्सीजन लोहे के संपर्क में आते ही उसमें जंग लगाना स्टार्ट कर देता है। और इसी तरह यदि वाटर से कार्बन डाइऑक्साइड न निकाला गया तो वह पानी को अधिक एसिडिक बना देगा यानी अम्लीय बना देगा। जबकि एक टिपिकल बॉयलर में जिन फीड वाटर का प्रयोग किया जाता है उसका पीएच मान आठ से ग्यारह के बीच होता है। यदि आपके बॉयलर फीड वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड है तो वह पीएच मान को कम करने लगेगा, जो कि जंग लगने का एक कारण बन सकता है। इन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को भी दो टाइप से अलग किया जाता है, जिसमें कि एक मैकेनिकल है और दूसरा केमिकल प्रोसेस से। तो यही कारण है कि deaerator के द्वारा अधिक से अधिक ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को पानी से अलग कर लेते हैं, जिससे हमारे बॉयलर, पाइपिंग और वाल्व से जुड़े सारे कंपोनेंट सुरक्षित रह सकें। इसके बाद अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ deaerator की, तो deaerator दो प्रकार के होते हैं, tray type deaerator and spray type deaerator. इन दोनों deaerator का आकार अलग-अलग होता है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम ट्रे टाइप deaerator के बारे में डिस्कस करेंगे और मोस्टली इसी deaerator का उपयोग ज़्यादा किया जाता है।
इसमें जो ट्रे टाइप deaerator होता है उसमें पानी का इनलेट ऊपर की ओर से होता है और यहाँ से पानी अंदर जाकर नोजल की सहायता से स्प्रे होकर फैल जाता है। इसी तरह पानी कई छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स में बदलकर deaerator टावर से निकलकर स्टोरेज टैंक में गिर जाता है। ये छोटे ड्रॉपलेट्स जब ऊपर से स्प्रे होकर नीचे की ओर गिरते हैं तो इस ट्यूब पर टकराते हैं। इन ट्यूब के भीतर में ऑक्सिलरी स्टीम को फ्लो किया जाता है और जो वाटर के छोटे ड्रॉपलेट्स होते हैं वो इनसे टकरा करके वो भी गर्म होने लगते हैं और इस तरह से स्टोरेज में गर्म पानी इकट्ठा होने लगता है। यानी कि मेरा दूसरा जो पर्पज़ है वाटर टेम्परेचर को बढ़ाना deaerator के द्वारा, वो भी काम प्रोसेस कंप्लीट होने लगता है। कभी-कभी deaerator के मेंटेनेंस की स्थिति में यदि deaerator को मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है तो स्टोरेज टैंक को खाली भी करना पड़ता है, जो कि यहाँ पर ये जो ड्रेन दिख रहा है उसकी मदद से उसे खाली किया जाता है। उसके बाद जब बॉयलर फीड पंप को स्टार्ट किया जाता है तो शुरुआत में पंप के सक्शन सिरे पर लो प्रेशर क्रिएट होता है। हालांकि पानी deaerator में ही गर्म हो जाता है तो यहाँ से पानी के भाप बनने के चांसेस धीरे-धीरे बढ़ने लगते हैं। एक सवाल ये भी पूछा जाता है कि deaerator को हमेशा ऊपर क्यों रखते हैं, तो इसका कारण ये है कि यदि फीड पंप के सक्शन पॉइंट पर जो प्रेशर है वो सेचुरेटेड प्रेशर से डाउन हो जाता है तो ऐसे स्थिति में कैविटी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसी स्थिति से बचने के लिए deaerator को ऊंचाई पर रखा जाता है और बॉयलर फीड पंप को नीचे रखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, deaerator का प्रेशर तीन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर है और deaerator को 20 मीटर की ऊंचाई पर रखा गया है तो फीड पंप का सक्शन प्रेशर लगभग 5 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। इसके बाद अगर हम बात करें प्रिंसिपल ऑफ deaerator की, यानी deaerator का सिद्धांत, तो deaerator का जो कार्य करने का मुख्य सिद्धांत है वो हेनरी लॉ पर आधारित है। हेनरी एक वैज्ञानिक हैं जिनका पूरा नाम हेनरी कैवेंडिश है। इनके सिद्धांत के अनुसार एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर किसी गैस की द्रव में विलेयता गैस पर आरोपित दाब के समानुपाती होता है। अर्थात जब टेम्परेचर को स्थिर रखा जाता है तो द्रव में गैस की सांद्रता का मान दाब के समानुपाती होता है और शर्त ये रहता है कि इसमें घुलने वाली गैस उस द्रव के साथ कोई रासायनिक क्रिया न करे। इस सिद्धांत की कुछ सीमाएं हैं कि प्रेशर बहुत ज़्यादा ना हो, तापमान बहुत ही कम ना हो, गैस विलायक से कोई भी केमिकली रिएक्शन ना करे। और वैसे भी यदि पानी का तापमान बढ़ाया जाता है तो पानी में घुलित ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, जिससे डिसॉल्व गैसेस की सॉल्युबिलिटी घट जाती है और इनको पानी से अलग करने में आसानी होता है। प्रिंसिपल ऑफ deaerator के बाद अगर हम deaerator के पार्ट्स की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि स्टीम एंड गैस वेंट है जो लगातार वाटर से अलग होने वाले अनवांटेड गैसेस को बाहर निकालता रहता है और सीधे एटमॉस्फेयर में रिलीज़ करता है। उसके बाद यहाँ आप ऑक्सिलरी स्टीम इनलेट देख सकते हैं। इसमें हम स्टीम का उपयोग जो पानी स्प्रे होकर आ रहा है उसे गर्म करने के लिए करते हैं और यह स्टीम टरबाइन में यूज्ड होने के बाद रिलीज़ किया हुआ होता है।
उसके बाद यहाँ पर एक रिलीफ वाल्व है जो कि एक तरह से सेफ्टी के लिए लगाया जाता है। यह सेफ्टी वाल्व अचानक ओवर प्रेशर हो जाने से सुरक्षा प्रदान करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक लेवल गेज लगा हुआ है जो कि स्टोरेज टैंक के लेवल को इंडिकेट करता है। I hope कि आपको deaerator के बारे में यह जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि ऐसे ही कंप्लीट डिटेल्स के जानकारी भरी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।